श्कार दोस्तों स्वागत है आपका UPSC Adda 247 पेदे के सुप्रीम कोट ने काफी बड़ा एक जो वर्डिक्ट है वो दिया है रिसेंटली EWS जो आरक्षन है इसके उपर जो एकनोमिकली वीकर सेक्षन है इसके उपर जो एक पेटिशन लगी वी थी सुप्रीम कोट में इस पर जजज्मेंट आया है और सुप्रीम कोट ने इसको अपहोल्ड पे रखा है यानि EWS जो आरक्षन है वो सही है EWS जो आरक्षन है वो कोई violation of constitution नहीं है यहाँ पर उलंगन जो है वो इस आरक्षन को नहीं बताया गया है तो आप reservation जो है वो confirm मान सकते हैं यहाँ पे आप news देख पा रहे होंगे सुबह से सुप्रीम कोट अपहोल्ड 10% quota for economically weaker section no violence of constitution काफी जीब बात है लेकिन ऐसा verdict है जिसमें Chief Justice of India ने ना कहा है यानि जो voting होती है अंत में फैसले के उपर उसमें हाँ या ना पर vote डाले जाते हैं तो CJI ने ना कहा है तो खेर ऐसा होता है लेकिन फिर भी इसको हम discuss करते हैं काफी कुछ आप जान पाएंगे इस वीडियो में इसे प्रसुत करता हूँ मैं मेरा नाम है सुरफ स्वामी आगे बढ़ने से पहले एक चीज मैं आपको जरूर याद दिला दूँ बिल्कुल recording वीडियो के साथ भी अपनी तयारी आगे बढ़ा सकते हैं supreme best है इसका मतलब आपको बहुत सारी test series में मिलने वाली है और देखा जाए तो इसमें आपको mentor के रूप में IS officers खुद आपके साथ रहेंगे तो आप बहुत अच्छे से अपनी तयारी आगे बढ़ा सकते हैं और अगर आपको इसकी price बहुत ज़्यादा लग रही है कि इसकी price ज़्यादा है तो देखे बहुत अच्छे offer अड़ा पर चलते रहते हैं आपको Y572 जो code है वो लगाना है जैसे ही आप यहाँ पर यह code लगाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं simple आपके जो 46,000 रुपे हैं वो discount हो चुके हैं और सिर्फ 13,799 रुपे में आपको यह course मिल जाएगा सिर्फ 13,000 रुपे में वो भी UPSC का इतना serious code जिसमें आई-एस officers खुद आपके साथ रहेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर Mr. Anmol जिनकी All India में 83 रैंग थी 2018 में Mr. Prabhad जिनकी All India में 367 रैंग थी यह आपके mentorship की रुप में आके साथ रहेंगे मतलब आपको समय समय पर motivate करते रहेंगे आपको mentor करते रहेंगे कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए तो इतना शांदार course आपको 13,000 रुपे जैसी कम price में आपको मिल रहा है ऐसा श्याद आपने किसी platform के अपर अभी तक नहीं देखा होगा तो देखे अगर आप जिंदिगी में serious होकर UPSC की त्यारी करना चाहते हैं तो इस course को handle करना बिल्कुल भी ना भूलें इसमें pre plus mains plus c set तीनों की त्यारी करवाई जाएगी साथ ही ये bilingual batch है आप किसी भी medium से belong करते हों या आपके लिए काफी फाइदेमंद जो course है वो होने वाला है इसलिए इस course को handle करना बिल्कुल भी ना भूलें और जितने भी course है अट्डाटूवर्स या अप्लिकेशन के उपर या वेबसाट पे चाहिए आप banking के student हों, SSC के हों, railway के हों अगर आप कोई भी course एनरोल करना चाहते हैं, state pieces का भी कोई course हो तो Y572 लगाना बिल्कुल भी ना भूलें आपको सीधे 75 से लेकर 78 तक का परसेंट तक का डिसकाउंट है वो ज़रूर मिल जाएगा देगे सुप्रीम कोट ने जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग है EWS उसको दिये गए आरक्षन को मंजूरी दे दी है, मतलब वैद माना है यहाँ पर Chief Justice UU ललित की अध्यक्षता वाली पांच जजों की बेंच ने 3.2 मतलब 3 में हाँ है, 2 में ना है तो 3.2 में संविधान में जो एक सु तीनवा संशोदन हुआ था उसके पक्ष में फैसला सुनाया है यानि आप यह मान सकते हैं कि तीन जो जज है वो इसके पक्ष में है और दो जज जो है वो इसके भी पक्ष में है हाला कि ऐसा हुआ है कि मुखे नैदिस, यू यू ललित और जो नयाई मूर्ती है रविंदर भट इन्होंने EWS जो कोटा है इसके खिलाफ अपनी राय व्यक्त की है बाकि तीन जजोंने का है कि यह संविधान की मूल भावना के खिलाफ नहीं है लेकिन ये भी है कि EWS कोटे में सामानिय वर्ग को आर्थिक आधार पर 10 प्रतेशित आरक्षन मिलता था और 2019 में 103 संशोजन हुआ था उसके तहट EWS जो रिजर्वेशन है वो हमारे सामने आया था हाला कि इसके कुछ शर्ते थी वो हमागे देखेंगे लेकिन इन में से आप देख सकते हैं इस तस्वीर से कि कौन कौन से जो जज है इन्होंने इसके पक्ष में बात कही है और किसने इसके पक्ष में बात कही है जस्टिस बेला तर्वेदी इन्होंने इसके पक्ष में बात कही है जश्टिस दिनेश माहिश्वरी इन्होंने भी इसके पक्ष में बात कई है जश्ट CGI यू यू ललित जिन्होंने इसके विपक्ष में बात कई है इनके अनुसार ये जो EWS जो रिजर्वेशन है वो समीधान के खिलाफ है इसके साथ ती रविंदर भट जो जश्टिस है इन्होंने भी इसके खिलाफ जो अपना पक्ष है वो रखा है इनके अनुसार भी जो EWS जो इसके पक्ष में अपनी राय रखी है लेकिन उससे पहले आपी समझीए कि 2000 गुनिस के अंदर जो केंद सरकार है इन्होंने अनौंस किया था 103 वा समयधनेक शंशोदन अब कोई भी समयधनेक शंशोदन है वो लोक सभावें पास होता है उसके बाद में राज्य समयधनेक पास होता है उसके बाद राश्पती उसके अपर अपनी महर लगाते हैं और इसके आधार पर ये कहा गया था कि जो EWS वर्ग है इसको परवेश में या सरकारी नोकरियों में 10 परतिशत का जो आरक्षन है वो परदान किया जाएगा हाले कि कुछ शर्ते जो है वो रखी गई थी कि परिवार की जो आए है वो सालाना आठ लाक रुपर से कम होनी चाहिए क्रेशी योग्य जो भूमी है वो 5 एकर से कम हो आवासी घर जो हजार वर्ग फीट से कम हो उसके साथ जो अधिसोचित नाय पाली का है उसमें 100 गज से कम का पुलाठ हो और साथ ही जो 1 अधिसोचित नगर पाली का है उसमें 200 गज से कम का पुलाठ हो ये कुछ 5 बेसिक सरते जो है वो रखी गई थी वही वेक्ति इसके अंदर आ सकेंगे और उसके बाद में लोगों ने इसका काफी फाइदा उठाया भी है आज भी लोग इसका फाइदा उठाते हैं मतलब जो EWS सेक्षन है वो इस रिजेशन का पूरा-पूरा फाइदा उठाते हैं लेकिन देखे जब से ये जो संचोतन हमारे सामने आया था 2019 में उसके बाद में सुप्रिम कोर्ट में स्पैसिफिकली केरल तमिल नाडू जैसे कुछ जो राज्य है इनके तरफ से बहुत से पेटिशन जो है वो लगाए गई थी कि ये जो है समयदानिक जो भावना है उसको ठेस पहुँचाता है लोगों को जादी के आदार पर बाटने का काम जो है वो EWS आरक्षन करता है इस तरह की जो पेटिशन थी वो सुप्रिम कोर्ट में पहुँची थी अब जिसे एक्जामपल के लिए आप केरल का एक्जामपल ले सकते हैं केरल ने इस पूरे वर्डिट के ओपर जब ये EWS आरक्षन आया था तब ये कहा था कि सरकार ने EWS के लिए एक आदेश जारी तो कर दिया लेकिन यांस जो केरल की जनता है वो खुश नहीं है क्योंकि सीरसक जातियों को वहाँ पर बहुत से अलग-अलग आरक्षन जो है वो मिले हुए हैं और वैसे भी सभी देश में सभी विशेशादिकार जो जातिया है इनको मिला हुआ है तो कुछ इस तरीके के जो अब्जेक्शन है वो लगाए गए थे उसके साथ जब पेटिक्शन लगाई गई तो DM के पार्टी या फिर और भी जो तमिल नाडू की कुछ पार्टिया है इन्होंने भी सुप्रेम कोट में पेटिक्शन लगाई थी और कुली मिलाकर इन्होंने ये कहा था कि देश को जाते के आदार पर बाटने का जो काम है वो EWS आरक्शन कर रहा है मतलब समविधानिक ये जो संशोदन है ये सामाजीक न्याय की जो समविधानिक दरस्टी है उस पर हमला करता है समविधान की भावनाओं के उपर हमला करता है फिर सरकार ने 2022 से इसके उपर सुनवाई करना शुरू किया और 27 सिप्टमबर को यहां पर अगर हम बात करते हैं तो EWS कोटे की विद्धिता को चुनोती देने वाली जाची का है सुनवाई की गई बाद में सुप्रीम कोट ने अपने जो फैसले हैं इसको सुरक्षित कर लिया था और सुप्रीम कोट ने यह भी कहा था कि नवंबर में अंतिम जो निर्ना है वो लिया जाएगा और अगर हम सरकार के पक्ष की बात करते हैं कि सरकार इसके उपर क्या बोल वाला जो पूरा एक विद्यक है इसके माद्यम से दिया गया आरक्षन जहें वो जन्ता के लिए सही है यहाँ पर यह कहा गया कि 50% कोटे से चेरचार किये बिना सामाजिक और आर्थिक रूप से जो पिछड़े वर्गों को जो यह आरक्षन है वो दिया गया है इसलिए यह कह कोई लंगन करता है यानि इसके तहट किसी अन्य वर्ग का आरक्षन कम नहीं किया जा रहा है इसलिए समविधान की मूल भावना को मूल धाचे को यह कोई भी इसका जो वाईलिशन है वो नहीं करता है तो कुछ सरकार के पक्ष में इस तरीके की बाते थी विपक्ष में इस नहीं जाती है कर यह था इस वीडियो में आपको ज़रू कुछ निया जानने को मिला होगा इसी तरीके के इंपोर्टेंट और इंपरमेटिव वीडियो इसके साथ हमागे मिलते रहेंगे अगर आपने चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो आज यह सब्स्राइब करें औ और वीडियो को लाइक शेर करना बिल्कुल भी ना भूले धन्यवाद